कांकेर के सरकारी छात्रावास में 16 साल की बच्ची के गर्भवती होने के मामले में कांग्रेस की जांच समिति छात्रावास पहुंची। हालांकि कांग्रेस जांच समिति के सदस्यों को पीड़िता या फिर उसके घर वालों से मिलने नहीं दिया गया। इसे लेकर जांच कमेटी के संयोजक पूर्व मंत्री अनिल भेड़िया ने कहा कि साजिश के तहत हमें पीड़िता से मिलने नहीं दिया गया। हालांकि हमारी टीम ने यहां हॉस्टल अधीक्षिका से यहां की गतिविधियों पर चर्चा की। कांग्रेस विधायक अनिला भेड़िया ने कहा कि आज हम छात्रावास पहुंचे थे, पीड़ित बालिका और परिजनों से मुलाकात नहीं हो पाई। इन लोगों ने सिखा पढ़ा दिया होगा। आज अधीक्षक बीओ डीओ मौजूद थे, उनसे चर्चा हुई है। वैसे भी यहाँ छात्रावास में बच्चियों की सुरक्षा को लेकर कोई इंतजाम नहीं है। 75 बच्चे हैं, 2 रूम है और उनके सोने पढ़ने की कोई व्यवस्था नहीं है। स्थिति ये है कि ना बाउंड्री वॉल, ना दरवाजा, ना वॉशरूम। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह बच्चियां यहाँ कितनी सुरक्षित हैं।
आज हम लोग छात्रावास में बैठे थे, वो जो बालिका है या उनके परिवार से मुलाकात हुई नहीं, या तो इन लोग सिखा पढ़ा दिए गए। हम अधीक्षिका और यहाँ हमारे बीओ और डीओ उपस्थित थे, उनसे चर्चाएं हुई है और जो छात्रावास अधीक्षिका है उनसे भी गतिविधियों के बारे में जानकारी ली है। और वैसे भी ये छात्रावास बच्चियों के लगाने लायक है ही नहीं, असुरक्षित है। यहाँ पे मतलब 74 या 75 बच्चे हैं, जो 2 रूम है, ना उनको ढंग से सोने का वो मिल रहा है, ना वहाँ उनके पुस्तक कापी पढ़ने लिखने या बैठने की व्यवस्था नहीं है। यहाँ पे स्थिति पूरा ना बाउंड्री वाल, ना दरवाज़ा, ना उनके वॉशरूम में दरवाज़ा, ऐसी स्थिति में यहाँ।